दोस्तों, कहा जाता है कि आप जो भी मन में ठान लेते हैं तो उसको पूरा करने के लिए पूरी कायनात आपकी सहायता करती है। हाँ, यह जरूर है कि उसको पाने वाला इच्छुक, मेहनती एवं लगन वाला होना चाहिए और हो सकता है बीच में कठिनाइयाँ आए, लेकिन उसके लिए भी आपको हमेशा तैयार रहना चाहिए। तो दोस्तों, alchemist एक ऐसी कहानी है जो आपको अपने सपने को साकार करने की क्षमता बढ़ाएगी और यदि आपके सपने को साकार करने के बीच में यदि आपके कोई रुकावट या बाधा आती है तो उन बाधाओं को कैसे पार करें, alchemist की यह कहानी आपका मार्गदर्शन करेगी। यह कहानी अंसुलिया, स्पेन में रहने वाले एक गडरिये की है, जिसका नाम सेंटियागो था। वह अपने भेड़ों को चराता एवं आसपास की स्थानों पर घुमाया करता था। उसे यह काम बहुत अच्छा लगता था। उसे यह भी अच्छा लगता था कि उसके भेड़ें उससे कभी कुछ नहीं कहती थी। उन्हें केवल एवं केवल अपने खाने से मतलब रहता था। सेंटियागो अपने साथ हमेशा किताबें लेकर रखता था। जब भेड़ें दोपहरी में आराम करती थी तो वह अपने पास रखी किताबों को पढ़ लिया करता था, जिसके कारण से दिन बीतने का उसे पता ही नहीं चलता था। वह उन्हीं किताबों को तकिया बनाकर सो जाता था। इसी तरह सेंटियागो एक दिन अपने भेड़ों के साथ अपने शहर से थोड़ा दूर निकल चुका था तो उसने रात का समय बिताने के लिए एक खंडहर गिरजाघर में ठहरने का विचार किया। भेड़ों को एक बाड़ बनाकर उसमें रख दिया एवं अपने जैकेट की सहायता से आसपास की जगहों को साफ कर वह गुलर के पेड़ के नीचे सो गया। आधी रात को उसने एक सपना देखा जो उसे पिछली रात भी दिखा था, जिसमें पिरामिड थे और वहां बहुत सारा खजाना भी था। लेकिन वह जैसे ही खजाने के पास पहुंचता उसकी आंखें खुल जाती, उसका मन बेचैन हो जाता। उसके बाद नींद भी जैसे कहीं गुम हो जाती। एक दिन भेड़ों के साथ जब वह अंतसुलिया से बाहर दूसरे शहर तरीफा पहुंचा तो बहुत खुश हुआ, क्योंकि उसे अपनी पुरानी किताबों के बदले दूसरी किताबें मिल गई थी। लाइब्रेरी से दूसरी एवं पहले से मोटी किताब लेकर वह चल पड़ा। उसे उसी शहर में एक सपने पढ़ने वाली महिला का पता चला तो वह उसकी खोज में निकल पड़ा। वह अपने भेड़ों को अपने एक दोस्त के तबेले में रख सपने पढ़ने वाली महिला के पास चला गया, जो एक बुढ़िया थी। सेंटियागो ने जब उसे अपने सपने को बताया तो उसने भी उसे कुछ ऐसे ही संकेत दिए एवं कहा कि यह सच है, सपने पढ़ने के बदले महिला पैसे लेती थी, लेकिन वह इस समय सेंटियागो से कोई पैसे नहीं लेगी, लेकिन उसे वादा करना होगा कि अगर वह उस खजाने को पा लेता है तो उसका दसवां हिस्सा उसे देना होगा। लड़का खुश होता है एवं वहां से चला जाता है। वहां से निकलकर।
सेंटियागो एक चाय वाले की दुकान पर बैठकर सोचता है कि ऐसा न हो कि वह बुढ़िया उसे पागल समझ रही हो या फिर उसे ठग रही हो, कि तभी उसके पास एक मेला कुचेला लबादा ओढ़े एक बूढ़ा आदमी आ जाता है। सेंटियागो को कुछ अजीब लगता है, लेकिन वह बूढ़ा आदमी उसके मन में चल रही बातों को बताकर सेंटियागो को चौंका देता है एवं उसे अपने लक्ष्य के तरफ बढ़ने का आश्वासन देता है। सेंटियागो द्वारा उसका परिचय पूछने पर वह सलेम का बादशाह बताता है, जिसे जानकर वह उसे पागल समझता है। बूढ़ा आदमी उसके मन की बातों को सुनकर हंसता है एवं कहता है कि उसे अपने लक्ष्य के तरफ बढ़ना चाहिए। वह बूढ़ा व्यक्ति अपने पुराने मेले कुचेले लबादे को हटाते हुए अंदर पहने सोने के कवच से दो पत्थर निकाल कर देता है, जिसका नाम मुनीम एवं थुमीर है, जो शगुन का चुनाव करने के लिए होते हैं। सेंटियागो उससे बहुत प्रभावित होता है। हालांकि वह बूढ़ा आदमी उसकी कुछ कीमत मांगता है, जिसे चुकाने के लिए सेंटियागो अपने ही सभी भेड़ों को बेचकर उसकी कीमत चुका देता है एवं उन पत्थरों को लेकर वह अपनी नियति की खोज में निकल पड़ता है एवं वह तरीफा से दूर किसी दूसरे शहर में निकल पड़ता है, जहां उसे एक क्रिस्टल की दुकान चलाने वाले के यहाँ आश्रय मिलता है। कुछ साल तक वह अपना जीवन उसी के दुकान में ईमानदारी से काम करते हुए बिताता है। वह अपने शगुन वाले पत्थरों के बारे में भी भूल जाता है। एक रोज जब उसका मालिक उसे कुछ पैसे देकर अपने घर जाने को कहता है तो उसे अपना सपना यानी कि अपनी नियति की याद आती है और वह बताता है कि पिरामिडों के शहर नखलिस्तान उसे जाना है। उसी दिन वह मुनीम एवं थुमीर पत्थर का इस्तेमाल करता है एवं सहयोग से ऐसा होता है कि पिरामिडों के शहर जाने वाले एक कारवां उसे मिल जाता है। वह उसमें शामिल हो जाता है, जिसमें उसको एक दोस्त मिलता है जो एक अंग्रेज है। दोनों एक दूसरे को अपनी अपनी गाथा बताते हुए कारवां के साथ चलते रहते हैं। अंग्रेज सेंटियागो को बताता है कि वह अरब देश में रहने वाले एक alchemist से मिलना चाहता है, जो उसे पारस मणि के बारे में बताएगा, जिससे कोई भी चीज छूने पर सोने में परिवर्तित हो जाती है। लड़का पिरामिड देखने की बात करता है। काफी ज्यादा परेशानियों को झेलने के बाद जब कारवां नखलिस्तान पहुंचता है तो उन्हें कुछ दिन ठहरने की अनुमति मिलती है। अंग्रेज उसी इलाके में रहने वाले alchemist की तलाश करता है, लेकिन वह कहीं नहीं मिलता है, क्योंकि वहां के लोगों के मुताबिक वह यहाँ नहीं रहता है। अंग्रेज बहुत निराश होता है कि एक दिन अचानक कुएं से पानी भरने आई एक नवयुवती लड़की की मुलाकात सेंटियागो से होती है, जो अपना नाम फातिमा बताती है। फातिमा को देखते ही सेंटियागो अपना दिल दे बैठता है। उससे बातें होती है, जिसमें अंग्रेज के कहने पर वह उस alchemist के बारे में पूछता है।
फातिमा उसे alchemist के बारे में बताती है, जिसे जानने के बाद अंग्रेज उससे मिलने चला जाता है। अगले दिन भी सेंटियागो फातिमा से मिलने जाता है, जहां पहले से ही वह अंग्रेज साथी उसका इंतजार कर रहा होता है। वह उसे बताता है कि alchemist उससे मिला, किंतु उसने सिर्फ इतना ही कहा कि उसे और भी मेहनत करना चाहिए एवं उसे शीशे से सोने बनाने की तकनीक सीखना चाहिए, जिसे जानकर सेंटियागो निराश होता है। लेकिन अंग्रेज कहता है कि उसकी बात को अमल करेगा एवं वह सीखेगा कि कैसे वह शीशे से सोना बना सकता है। उसी रात जब सेंटियागो अपने टेंट में सोया होता है तो वह एक सपना देखता है कि दो चील आसमान में उड़ रहे हैं एवं तभी एक चील दूसरे पर हमला कर देता है। चूंकि सेंटियागो को सपना पढ़ना आ गया था तो वह इसका मतलब जानता था, जिसको बताने के लिए वह नखलिस्तान के सरदार से मिलने की मांग करता है, लेकिन उसे मिलने नहीं दिया जाता है। कुछ समय बाद जब इजाजत मिलती है तो वह अपना सपना उस सरदार के सामने रखता है। सरदार उसकी बातों को समझता है, क्योंकि ऐसी घटना एक बार और उसके साथ हो चुकी है। सरदार अपने पूरे एरिया में रहने वाले लोगों की सुरक्षा के लिए उन्हें दूसरे जगह भेज देता है एवं इलाके में जलने वाली सभी आग को बुझा देने की हुक्म देता है, जिस पर सब तामील करते हैं। इलाके के रखवाले रात को हमेशा सावधान रहते हैं। रात के समय नकलिस्तान पर हमला हो जाता है, जिसमें नकलिस्तान की विजय होती है एवं विपक्ष के सारे सिपाही मारे जाते हैं। इस प्रकार सेंटियागो को नकलिस्तान का रक्षक बना दिया जाता है एवं उसे सरदार द्वारा पचास सोने के सिक्के भी मिलते हैं। इतना सब होने के बाद सेंटियागो अपने आगे का जीवन यही गुजारने का विचार करता है, क्योंकि उसके पास जीवन बिताने के लिए बहुत सारा धन मिल चुका था एवं फातिमा जैसी सुंदर लड़की भी मिल चुकी थी। एक रोज जब वह फैले रेगिस्तान में घूम रहा था तो उसे एक काले घोड़े पर काले कपड़े में सवार एक आदमी मिलता है, जिसे वह alchemist कहता है। alchemist उसे चील द्वारा संदेशों को पढ़ने के बारे में पूछता है तो सेंटियागो स्वीकार करता है। वह उसे अपनी नियति की ओर बढ़ने के लिए कहता है, लेकिन सेंटियागो यह कहते हुए उसे मना कर देता है कि फातिमा ही उसकी नियति थी जिसे वह पा चुका है एवं उसे नहीं लगता है कि कोई भी धन फातिमा से अधिक कीमती होगा। alchemist सेंटियागो से कहता है कि उसकी नियति पिरामिडों के पास है एवं तुमने फातिमा को पिरामिडों से नहीं पाया है, अतः तुम्हें अपने नियति को अंजाम देने के लिए पिरामिडों की खोज में निकलना चाहिए। सेंटियागो उससे प्रभावित होता है एवं फातिमा को अपनी सभी बातें बताकर वह alchemist के साथ चला जाता है। बहुत दूर चलने पर एक टेंट में दोनों रुकते हैं, जहां alchemist शीशे को एक भट्टे में गलाकर उसे सोने में परिवर्तित कर देता है।
वह उस सोने के चार हिस्से करता है, दो हिस्सा कबीले वाले को एवं एक हिस्सा वह रख लेता है एवं बाकी बचा वह सेंटियागो को दे देता है। और उसके बाद वह सेंटियागो को अकेले ही आगे जाने को कहता है। सेंटियागो आगे बढ़ता है एवं उसे वह पिरामिड दिख जाता है। सगुनों की सहायता से वह गड्ढा खोदने लगता है कि तभी तीन घुड़सवार उसे घेर लेते हैं एवं उसके सारे धन को छीनने के बाद उसे बहुत मारते हैं। उसके धन के बारे में पूछते हैं, जिसे वह नहीं बताता है, लेकिन जब लगता है कि वे उसे मार डालेंगे तो वह सभी सच्चाई बता देता है, जिसे जानने के बाद वो घुड़सवार उसे पागल समझते हैं एवं उसे उसकी हालत पर छोड़ जाने लगते हैं। लेकिन जाते जाते उनमें से एक लौटकर सेंटियागो के पास आता है एवं वह कहता है कि उसे ऐसे किसी भी सपने पर विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसने भी एक सपना देखा था कि कहीं दूर किसी टूटे फूटे गिरजाघर में गुलर के पेड़ के नीचे एक खजाना गड़ा है, लेकिन वह इन सब बातों पर विश्वास नहीं करता है। उसके बाद वो चले जाते हैं, लेकिन सेंटियागो के चेहरे पर मुस्कान तैर जाती है। सेंटियागो वापस अपने शहर को लौटकर वह गिरजाघर को पहुँचता है एवं वह उस गुलर के पेड़ के नीचे खुदाई करता है, जहाँ उसे बहुत साल पुरानी गाड़ी गई एक संदूक से भरा खजाना हाथ लगता है, जिसमें बहुत सारे हीरे मोती, सोने चांदी के जेवरात पड़े होते हैं। वह उन जेवरात को पाकर बहुत खुश होता है एवं तरीफा में सपने पढ़ने वाली महिला के पास जाता है। वह उसका हिस्सा उसे दे देता है। वह फिर फातिमा के पास चला जाता है, जो उसका इंतज़ार कर रही होती है, जिसे सेंटियागो बहुत प्यार करता है।